Good morning friends, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS CAPSULE में। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है हम अपने इस चैनल के माध्यम से डेली मॉर्निंग में वन लाइनर्स की फॉर्म में करंट अफेयर्स आपको प्रोवाइड कराते रहते हैं और उसका फ्री पीडीएफ वीकेंड पर आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाता है, जो हम पूरे हफ्ते का मैं आपको बनाकर देता हूं, जिसमें all India radio, question answers और वन लाइनर करंट अफेयर्स होते हैं। 13 से 20 अगस्त का टेलीग्राम ग्रुप में पड़ा हुआ है, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। कल आपको 21 से 27 अगस्त तक का टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। तो अगर वो चाहते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं और रेगुलर करंट अफेयर्स के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से करंट अफेयर्स चर्चा में रहे। ईरान ने मानव रहित हवाई वाहन मोहजेर 10, देखिए अब हिंदी में थोड़ा सा वो हो सकता है, इंग्लिश में इसको M O H A J E R, तो मुहाजेर बोल सकते हैं या मोहजेर 10, जो आपको सही लगे। मोहाजेर 10 एक ड्रोन लॉन्च किया है जो 2000 किलोमीटर की प्रभावशाली उड़ान रेंज वाला एक नया ड्रोन है। तो आपसे सीधे देखिए पूछेगा कि हाल ही में मोहजेर 10 ड्रोन किसने लॉन्च किया है, तो ईरान का एक ये ड्रोन है, लगभग 2000 किलोमीटर की इसकी रेंज है। देखिए इससे पहले इनके पास एक मोहजेर 6 ड्रोन और था, उससे इन्होंने इसमें काफी इंप्रूवमेंट किया है, इसका फ्यूल की कैपेसिटी बढ़ाई है, ठीक है, जिससे ये लगभग 2000 किलोमीटर जा सकता है। इसमें कुछ इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स लगाए गए हैं, कुछ इलेक्ट्रॉनिक ऑपरेटेड बॉम्ब्स भी इसमें हैं, तो मारक क्षमता भी इसकी काफी अच्छी है। इसके अलावा जो इसका फ्यूल टैंक है उसको भी बड़ा किया गया है, पेलोड जो इसकी कैपेसिटी है वो भी बढ़ाई गई है और माना जा रहा है पहले से ये लगभग दुगनी कर दी गई है। तो काफी इंपॉर्टेंट है, नाम जरूर याद रखिएगा। ईरान की कैपिटल क्या है आपकी? तेहरान। और याद रखिएगा ईरान को अभी ब्रिक्स जो हमारी समिट हुई थी जोहान्सबर्ग में, साउथ अफ्रीका में, वहां पर 6 नए मेंबर्स को शामिल करने की बात की गई है, तो उसमें ईरान भी एक है। तो अब उसमें माना जा रहा है 5 मेंबर्स तो ब्रिक्स में पहले से ही हैं, 6 मेंबर और जुड़कर 11 मेंबर्स का एक बड़ा समूह अब वो बन जाएगा। नागरिकों को बेहतर सुविधाएं उपलब्ध कराने पर विचार विमर्श के लिए ई गवर्नेंस पर 26वां राष्ट्रीय सम्मेलन इंदौर में आयोजित किया जा रहा है। तो ई गवर्नेंस पर आपका नेशनल जो कॉन्फ्रेंस है 26वीं कहां पर हो रही है? इंदौर में हो रही है। इंदौर अभी एक वजह से और चर्चा में है, नीचे देखेंगे। और थीम इस बार की क्या है? विकसित भारत, नागरिकों को सशक्त, सशक्त बनाना, यानी सिटीजन्स को एम्पावर करना। आगे, और हाँ, इंदौर एक वजह से चर्चा में और है। इंदौर को भारत का पहला ईपीआर क्रेडिट अभी दिया गया है। ईपीआर का मतलब होता है एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी क्रेडिट। सबसे स्वच्छ नगर निगम है, ये सब आप जानते ही हैं, तो उसको एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी क्रेडिट दिया गया है। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण बहुत इंपॉर्टेंट है। एनटीसीए ने राजस्थान के करौली और धौलपुर जिलों में भारत के 54वें बाघ अभ्यारण्य को मंजूरी दे दी है। 53वां आपका रानीपुर था उत्तर प्रदेश का, और 54वें बाघ अभ्यारण्य के रूप में करौली और धौलपुर जिलों में स्थित नए टाइगर रिजर्व को बनाने की बात की गई है। नाम इसका देखेंगे किस तरीके से रखा जाता है। यह है राजस्थान का आपका 5वां बाघ अभ्यारण्य है। इससे पहले के 4 वहां पर कौन से हैं? रणथंभौर, सरिस्का, मुकुंदरा हिल और रामगढ़ विषधारी। ये भी अभी लेटेस्ट ही है, पिछले साल ही बनाया गया है, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा।
बात करें अगर राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एनटीसीए की, तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में आपका अमेंडमेंट किया गया। 2005 में एक टाइगर टास्क फोर्स बनाई गई थी, उसके तहत दिसंबर 2005 में राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की स्थापना की गई है। चेयरमैन कौन होते हैं? Minister of environment forest and climate change, जो आपके पर्यावरण मंत्री होते हैं वही इसके चेयरपर्सन होते हैं। तो बाघों का सारा जो मैनेजमेंट करता है वो यही करता है। इसकी देखिए अभी कुछ दिन पहले एक रिपोर्ट और आई थी, उसमें यह बताया गया था कि एनटीसीए की रिपोर्ट के अनुसार जो भारत का सबसे अच्छा मैनेज टाइगर रिजर्व है वो है पेरियार टाइगर रिजर्व। ठीक है, जितने भी टाइगर रिजर्व इस समय चौवन हो गए हैं, चौवन में से सबसे अच्छा जो प्रबंधित है वो है पेरियार टाइगर रिजर्व केरल। आगे इंदौर ने देखिए जो मैं न्यूज आपको बता रहा था, इंदौर ने केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड यानी सीपीसीबी द्वारा आयोजित स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2003 में सीपीसीबी द्वारा दिए गए 200 में से प्रभावशाली एक सौ सत्तासी अंक, आप देखिए 200 में से इसने एक सौ सत्तासी अंक प्राप्त किए अलग-अलग पैरामीटर्स के आधार पर, और इसने ये कर कर पहला स्थान हासिल किया है 10 लाख से ऊपर के जो नगर हैं। और अगर बात करें सबसे बेकार परफॉर्मेंस, वो भी मध्य प्रदेश का ही एक शहर है ग्वालियर, उसको सबसे कम अंक मिले हैं। 10 लाख की श्रेणी में ग्वालियर ने सबसे कम प्रयास किया है और 117 अंक हासिल कर कर वो तेरह तैंतालीसवें स्थान पर रहा। तो मध्य प्रदेश का देखिए इंदौर वाकई बहुत साफ नगर निगम है और लगातार स्वच्छ सर्वेक्षण में भी रैंक वन आपने देखा होगा इसकी रहती है। आगे ये भी देखिए कल एक काफी इंपॉर्टेंट स्क्रीनिंग सिस्टम चर्चा में है। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी सीआरपीएफ ने हाल ही में प्रतिष्ठित सुरक्षा टीमों में शामिल होने से पहले कर्मियों की मनोवैज्ञानिक जांच के लिए, यानी देखिए जो स्पेशल फोर्सेस होती हैं किसी स्पेशल काम के लिए गठित की गई हैं, उसमें जिन सैनिकों की या जिन पर्सनल्स की एंट्री होगी तो उनका साइकोलॉजिकल टेस्ट, क्योंकि देखिए वहां पर प्रेशर बहुत रहता है, कैसी कंडीशन से वो डील करेंगे नहीं पता, तो उसको टेस्ट करने के लिए मनोवैज्ञानिक जांच के लिए एक स्वदेशी रूप से विकसित सॉफ्टवेयर सीआरपीएफ ने डेवलप किया है। तो स्वदेशी रूप से विकसित एक सॉफ्टवेयर पर स्विच किया है यानी शिफ्ट किया है इन्होंने। कंप्यूटरीकृत मनोवैज्ञानिक स्क्रीनिंग सिस्टम यानी आपका कंप्यूटराइज्ड साइकोलॉजिकल स्क्रीनिंग सिस्टम रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ के रक्षा मनोवैज्ञानिक अनुसंधान संस्थान यानी डीआईपीआर द्वारा डिजाइन और विकसित किया गया एक सॉफ्टवेयर है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछेगा कि किसने स्विच किया है तो सीआरपीएफ ने स्विच किया है। डेवलप किसने किया है तो ये डीआरडीओ के रक्षा मनोवैज्ञानिक अनुसंधान संस्थान इसने डेवलप किया है। आगे तो इसका फुल फॉर्म क्या होगा आपका, defence institute for psychological research. आगे चलते हैं, तो इसको याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉप्सिस, कॉप्सिस देखिए कैसे बना है आपका, सी ओ कंप्यूटराइज का है, पी एस वाई आपका साइकोलॉजिकल है, एस मतलब स्क्रीनिंग और एस मतलब सिस्टम, तो computerise psychological screening system. P twenty summit 2023 नई दिल्ली में शुरू हुआ, तो निर्मला सीतारमन जी ने भी इसको एड्रेस किया था, तो इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा देखिए कुछ जो और जी ट्वेंटी समिट अभी अगस्त में चर्चा में रही हैं वो मैंने डाल दी हैं, लगातार मीटिंग्स हो रही हैं।
चौथा जी ट्वेंटी संस्कृति कार्य समूह सी डब्ल्यू जी की बैठक वाराणसी उत्तर प्रदेश में आयोजित की गई। चौथी जी ट्वेंटी व्यापार और निवेश कार्य समूह की बैठक जयपुर राजस्थान में, ये तो अभी चल रही है संस्कृति वाली, आज ये खत्म होगी। जी ट्वेंटी फिल्म महोत्सव नई दिल्ली में, और इसमें उद्घाटन फिल्म क्या रही? सत्यजीत रे जी की पाथेर पांचाली। इसके अलावा देखिए एक इसके साथ साथ और मैं बता देता हूं, पहला अंतरराष्ट्रीय खेल फिल्म महोत्सव, ठीक है, इंटरनेशनल स्पोर्ट्स फिल्म फेस्टिवल कहां पर आयोजित किया गया? तो पहला है इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वेस्ट बंगाल की राजधानी कोलकाता में आयोजित किया गया। ठीक है, फिर से बता देता हूं, पहला अंतरराष्ट्रीय खेल फिल्म महोत्सव, ये तो जी ट्वेंटी फिल्म महोत्सव है, खेल फिल्म महोत्सव कोलकाता में आयोजित किया गया, पहला है इसलिए कह रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट है। युवा ट्वेंटी शिखर सम्मेलन ये वाराणसी उत्तर प्रदेश में आयोजित किया गया। चौथा डी जी ट्वेंटी डिजिटल अर्थव्यवस्था कार्य समूह की बैठक बेंगलुरु कर्नाटक में आयोजित की गई। आगे चलते हैं। टेक दिग्गज इंफोसिस ने ब्रांड और इंफोसिस के डिजिटल इनोवेशन के लिए एक राजदूत के रूप में, तो जो डिजिटल इनोवेशन वाला सेक्शन है उसके लिए इन्होंने राफेल नडाल के साथ अपनी साझेदारी का विस्तार किया है और इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया है इंफोसिस ने। ठीक है, तो याद रखिएगा राफेल नडाल। इसके अलावा देखिए कल एक और क्रिकेटर चर्चा में थे, कौन थे? भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड की जो आपकी ल्यूब्रिकेंट्स वाली रेंज आती है, मैक ल्यूब्रिकेंट्स आपने सुना होगा, बीपीसीएल का है, भारत पेट्रोलियम का है। राहुल द्रविड़ को उसके प्रमोशन के लिए बीपीसीएल ने ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। हालिया ब्रांड एम्बेसडर देख लेते हैं, देखिए नीचे डाला है मैंने, Rahul Dravid Bharat petroleum corporation limited के, ऋतिक रोशन जी को जेब्रोनिक्स टीवी, जेब्रोनिक्स एक इलेक्ट्रॉनिक्स का ब्रांड है। सचिन तेंदुलकर को महाराष्ट्र सरकार द्वारा स्माइल एम्बेसडर, सचिन तेंदुलकर को ही इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया द्वारा नेशनल आइकन घोषित किया गया है, नेशनल आइकन बनाया गया है तीन साल के लिए मतदाताओं में जागरूकता फैलाने के लिए, यानी जो वोटर्स हैं उनमें अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए। सौरव गांगुली को त्रिपुरा पर्यटन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। आलिया भट्ट गुच्ची की पहली भारतीय वैश्विक राजदूत, तो गुच्ची आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट आपका क्लोथिंग ब्रांड है, काफी बड़ा फैशन ब्रांड है, उसकी आलिया भट्ट जी को पहली भारतीय वैश्विक राजदूत बनाया गया है। ऋषभ पंत को स्टार स्पोर्ट्स का बिलीव एम्बेसडर, क्योंकि ऋषभ पंत जी को बहुत बड़ा एक हादसा हो गया था इनके साथ, वहां से ये रिकवरी अब धीरे धीरे कर रहे हैं, तो बिलीव मतलब अपने ऊपर भरोसा करना, तो स्टार स्पोर्ट्स ने इनको बिलीव एम्बेसडर बनाया है। तो ये सारे अभी चर्चा में रहे। इसरो एक और चंद्र मिशन की तैयारी कर रहा है, हमारा चंद्रयान थ्री तो बहुत अच्छे से काम कर रहा है। अब ये जो नया मिशन हमारा है 2024-25 में जापान के साथ एक हमने टाई अप कर रखा है, वो है तो जापान अंतरिक्ष एजेंसी जो जाक्सा है उसके सहयोग से है। नाम इसका क्या है? ल्यूपेक्स, यानी ल्यू मतलब एल यू, ल्यूनार मतलब चांद के लिए यूज किया जाता है, पी मतलब पोलर और ई एक्स मतलब एक्सप्लोरेशन। तो ये ल्यूपेक्स ल्यूनार पोलर एक्सप्लोरेशन नामक यह मिशन 2024-25 के लिए निर्धारित है। तो ये भी काफी बड़ा एक मिशन होगा। इसके अलावा देखिए इसरो ने कह दिया है हम पहले से शुरू के मतलब एक हफ्ते में जो आदित्य एल वन मिशन है सूरज की स्टडी के लिए, अंतरिक्ष आधारित वेधशाला है वो इसरो की पहली सूरज की स्टडी करने के लिए, वो भी बहुत बड़ा एक मिशन हमारा है, काफी समय से उसकी तैयारी चल रही है। तो क्योंकि सूरज देखिए हमारे एक तरह से सौर सिस्टम का सेंटर माना जाता है, तो माना जा रहा है कि ये बहुत सारे अंतरिक्ष में संबंधित राज खोलेगा, तो काफी बड़ा एक मिशन वो होने वाला है। देखते हैं वो भी होपफुली अगर सक्सेसफुल रहेगा तो भारत के लिए अंतरिक्ष में एक मील का पत्थर वो साबित होगा। केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने जयपुर के सवाई मानसिंह स्टेडियम में राजस्थान राज्य में 33 खेलो इंडिया सेंटर का उद्घाटन किया है। तो आपसे देखिए सीधे पूछेगा हाल ही में 33 खेलो इंडिया सेंटर किस राज्य में खोले गए हैं? राजस्थान राज्य में खोले गए हैं। देखिए राजस्थान भी काफी लगातार चर्चा में है। नरेंद्र मोदी जी ने यहाँ पर अ, अ, यूरिया गोल्ड नामक एक उर्वरक लॉन्च किया था। इसके अलावा भारत का पहला गिग वर्कर्स बिल वो भी राजस्थान ने लॉन्च किया है। राजस्थान का पहला ट्रांसजेंडर बर्थ सर्टिफिकेट, याद रखिएगा transgender birth certificate Noor Shekhawat ji को दिया गया था। ठीक है, नूर शेखावत जी बहुत इंपॉर्टेंट है, हो सकता है पूछ ले। आगे चलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने 5 अक्टूबर से 19 नवंबर 2023 के बीच भारत में आयोजित होने वाले आगामी पुरुष क्रिकेट विश्व कप के लिए मास्टर कार्ड के साथ एक ब्रांड गठजोड़ किया है। मास्टर कार्ड जो आपका क्रेडिट कार्ड वगैरह, डेबिट कार्ड वगैरह के लिए कंपनी है, इस समझौते के तहत मास्टर कार्ड विश्व कप के लिए आपका ग्लोबल पार्टनर होगा या वैश्विक भागीदार होगा। तो सीधे पूछेगा कि वैश्विक भागीदार हाल ही में किसको नियुक्त किया गया है, तो मास्टर कार्ड। आगे सर्बिया के नोवाक जोकोविच ने स्पेन के कार्लोस अल्काराज को हराकर आपका सिंसिनाटी ओपन 2023 का खिताब जीत लिया है। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। आगे केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने आज, ये कल की न्यूज है, माफ कीजिएगा, ठीक है, कल इन्होंने आंध्र प्रदेश के पार्वतीपुरम के मान्यम जिले में सालूरू में केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे सीधे ही पूछेगा कि हाल ही में केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय की आधारशिला कहाँ रखी गई है? आंध्र प्रदेश में रखी गई है। आंध्र प्रदेश में दो अभी काफी इंपॉर्टेंट और चीजें हुई हैं। एक तो आपका आंध्र प्रदेश के पुट्टपर्ती में साई हीरा ग्लोबल कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन नरेंद्र मोदी जी ने किया। इसके अलावा आंध्र प्रदेश का ही जो कुरनूल डिस्ट्रिक्ट है उसका मंत्रालय में एक गांव है, वहां पर 108 फीट ऊंची श्री राम की प्रतिमा का अनावरण भी या आधारशिला उसकी अमित शाह जी ने रखी थी। तो ये दोनों याद रखिएगा। कल नरेंद्र मोदी जी ग्रीस की यात्रा पर गए थे। 40 सालों में ग्रीस की यात्रा करने वाले पहले प्रधानमंत्री बने हैं और वहां के जो राष्ट्रपति हैं कतेरीना सकेलारोपुलू ने उन्हें grand cross of the order of honour इस अवार्ड से सम्मानित किया। इससे पहले देखिए आपको पता होगा नरेंद्र मोदी जी इजिप्ट में गए थे, वहां पर भी उनको सम्मानित किया गया था। अभी बास्टिल डे परेड में शामिल होने फ्रांस में गए थे, वहां पर भी उनको दिया गया था हाईएस्ट सिविलियन ऑनर। तो सारे आप देख लीजिएगा, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और ग्रीस में भी इनको मिला है grand cross of the order of honour. ठीक है, फोटो भी मैंने कम्युनिटी पोस्ट में डाला था, आप कम्युनिटी पोस्ट मेरी चेक करते रहा करिए, मैं जो भी इंपॉर्टेंट दिन में करंट अफेयर्स होते हैं वहां डालता रहता हूँ। अब देखते हैं कुछ क्वेश्चन एंड आंसर।
भारत सरकार ने हाल ही में किस नाम से इनवॉइस प्रोत्साहन स्कीम शुरू की है? तो मेरा बिल मेरा अधिकार के नाम से। नीरज चोपड़ा ने कितने मीटर के थ्रो के साथ पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए क्वालिफाई कर लिया है? तो अट्ठासी दशमलव सात सात मीटर के थ्रो के साथ इन्होंने क्वालिफाई कर लिया है। उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड में बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड किसको मिला है? तो रॉकेटरी द नंबी इफेक्ट, जो आर माधवन जी के द्वारा निर्देशित है, इसको बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने नागरिक उड्डयन क्षेत्र में व्यावसायिक अवसर तलाशने के लिए किसके साथ समझौता किया, यानी कमर्शियल एवेन्यूज सर्च करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? हेवस एरोटेक के साथ इन्होंने समझौता किया है। श्रीमती राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू किसकी स्मृति में एक डाक टिकट जारी किया? यह इंपॉर्टेंट है, दादी प्रकाशमणि जी की स्मृति में। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण के 10 लाख से अधिक आबादी कैटेगरी में पहला स्थान किस शहर को मिला है? तो हमने ऊपर देख लिया इंदौर में, और इसमें सबसे खराब प्रदर्शन किसका था? ग्वालियर का। उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसने जीता? तो दो लोगों को मिला था, आलिया भट्ट जी को गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए और कृति सेनन जी को मिमी के लिए। तो याद रखिएगा दोनों इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो यही देखिए हमारे सारे इंपॉर्टेंट आज के करंट अफेयर्स थे। आई होप आपको सेशन पसंद आया होगा। कल मैं आपको इसका पीडीएफ पूरे हफ्ते का अपने टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड करा दूंगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट अपने जरूर कीजिएगा। Thank you so much.